तो पास्ता बनाने के लिए सबसे पहले हमें पास्ता को बॉयल करना है। तो उसके लिए क्या करेंगे, गैस पर एक बर्तन रख देंगे, उसमें डालेंगे पानी। और पानी इतना होना चाहिए जितना कि हम पास्ता इसमें डालें, पास्ता अच्छे से डूब जाए और अच्छे से बॉयल हो जाए। अब हम पानी में एक चम्मच नमक डाल देंगे और एक चम्मच ऑयल डाल देंगे। जो भी आप ऑयल खाते हैं, इससे क्या होगा, जब हम इसमें पास्ता डालेंगे उबालने के लिए तो पास्ता आपस में चिपकेंगे नहीं। एक बार अच्छे से मिला देंगे, जैसे इसमें हल्की सी बॉयल आ जाए तो अब हम इसमें पास्ता डाल देंगे। तो मैंने ये वाला पास्ता का इस्तेमाल किया है। बहुत अलग अलग शेप की अलग अलग तरह के पास्ता आता है, आपको जो पसंद हो आप वो पास्ता ले लें। और हल्की सी जब पानी में बॉयल आ जाए तो इसमें पास्ता को हम डाल देंगे, एक बार मिलाएंगे और इसे हम अच्छे से बॉयल करेंगे। बीच बीच में हम इसे चलाते रहेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो पास्ता है वो अच्छे से बॉयल हो गया है, लेकिन हम इसे एक बार चेक कर लेते हैं कि ये अच्छे से बॉयल हुआ है नहीं। तो इस तरह से हम एक पास्ता लेंगे और इसे हम इस तरह से कट करके देख लेंगे। अगर ये कट जाता है तो इसका मतलब ये हमारा पास्ता जो है पक गया है। अब इस पास्ता को हम एक किसी बर्तन में छन्नी लगा देंगे और उसमें इसे हम पानी से छान लेंगे। बहुत ही जल्दी है, बहुत फटाफट है। अगर आपको तो आप इसमें ऊपर से ठंडा पानी डाल दें। अब अगर आपको लग रहा है कि अभी पास्ता बनाने में आपको टाइम है तो उसके लिए क्या करें, जब आप पास्ता को छान देते हैं पानी से, उसमें एक चम्मच ना ऑयल डाल दें और अच्छे से मिलाकर आप इस तरह से रख सकते हैं, तब जब आपको लगे कि बहुत टाइम है बनाने में। अब हम क्या करेंगे, एक कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई में अब हम ऑयल डाल देंगे, एक बड़े चम्मच ऑयल डालेंगे और उसके बाद इसमें डालेंगे हम बटर। बटर से जो है पास्ता का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, तो बटर ज़रूर डालें। जैसे बटर मेल्ट हो जाए तो अब हम इस पर डाल देंगे वन टेबल स्पून ग्रेट किया हुआ लहसुन और वन टेबल स्पून ग्रेट किया हुआ अदरक। लहसुन और अदरक का पास्ता में टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, अगर आपको पसंद हो तो ज़रूर डालें। उसके बाद इसमें डाल देंगे हम दो कटी हुई हरी मिर्च। अब हम इसमें डाल देंगे एक बारीक कटा हुआ प्याज। जितना भी आप तीखा खाते हैं उस हिसाब से आप इसमें मिर्च डाल लें। अब हमें इस प्याज को ना गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, प्याज बस हल्का सा पिंक कलर का हो जाए तब तक हम इसे फ्राई कर लेंगे। बहुत थोड़ा सा फ्राई करना है, बहुत ज़्यादा नहीं। जैसे ही लगे आपको कि प्याज हल्का सा फ्राई हो गया है तब आप इसमें दो बड़े साइज़ के कटे हुए टमाटर डाल दें। आप चाहे तो टमाटर पेस्ट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, इस तरह से बारीक काट कर भी डाल सकते हैं। पास्ता में जितना ज़्यादा आप टमाटर डालें पास्ता का टेस्ट उतना ही अच्छा आता है। अब ये प्याज और टमाटर जल्दी से हो जाए उसके लिए हम क्या करेंगे, आधा चम्मच नमक डालेंगे और अच्छे से मिला देंगे। नमक बहुत ध्यान से डालें क्योंकि ये बॉयल करते समय भी हमने एक चम्मच के करीब नमक डाला है। नमक डालकर मिलाकर हम इसे ढककर एक से दो मिनट तक पका लेंगे, जिससे कि टमाटर अच्छे से पक जाए। टमाटर बहुत अच्छे से गल जाना चाहिए। यहाँ पर आप देख सकते हो टमाटर काफ़ी अच्छे से गल गया है। अब हम इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च या लाल मिर्च डालेंगे। उसके बाद इसमें डालेंगे मैगी मसाला। आप इसके जगह पास्ता मसाला का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मसालों को एक से दो मिनट तक हम ऐसे भून लेंगे। अगर आपको ये पास्ता क्रीमी खाना है तो इस स्टेज पे एक से दो बड़े चम्मच घर का मलाई डाल दें। मसाले अच्छे से मिल जाए तो अब हम इसमें कुछ सॉस डालेंगे। तो मैंने यहाँ पर एक चम्मच शेजवान सॉस डाला है, एक चम्मच ग्रीन चिली सॉस डाला है, एक चम्मच सोया सॉस डाला है और एक से दो चम्मच मैंने डाला है tomato ketchup. आप इन सॉस में से जिसका टेस्ट आपको पसंद ना हो, जो आपको पसंद ना हो उसे आप स्किप कर दें, बट हाँ पास्ता में जो ये सॉस हम डालते हैं इससे पास्ता का टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाता है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। अच्छे से मसालों में हम मिला देंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मसाले काफ़ी अच्छे से पक गए हैं और सारी चीज़ें अच्छे से मिल गई हैं। तो अब हम ये जो पास्ता को बॉयल करके रखे थे ये पास्ता हम इसके अंदर डाल देंगे और इस पास्ता को हम इस मसालों के साथ अच्छे से मिला देंगे। तो आप देख रहे हो ये बिल्कुल भी चिपका नहीं है, इसलिए जब भी आप बॉयल करें तो एक चम्मच ऑयल इसमें ज़रूर डालें। और आपको मेयोनीज़ का टेस्ट पसंद है तो एक चम्मच मेयोनीज़ डाल दें। लास्ट में इसमें धनिया पत्ती डालकर हम इसे अच्छे से मिलाएंगे और गर्मा गर्म हम इसे सर्व कर लेंगे। तो ये हमारा फटाफट बिना वेजिटेबल वाला पास्ता बनकर तैयार है। एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करें और अपना अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। वीडियो को लाइक करें और सब्सक्राइब भी।